Hello everyone, welcome to my channel CAIIB with Ashok. Friends, आज हम RETAIL के MODULE B में CHAPTER नंबर 9 का PART-I करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये चैप्टर है आपका REMITTANCE प्रोडक्ट के बारे में। REMITTANCE क्या होता है? फंड को एक जगह से दूसरी जगह तक भेजना, एक कस्टमर के अकाउंट से दूसरे कस्टमर के अकाउंट में भेजना। आप अपने दोस्त को भेजते हैं, है ना, अपने घर वालों को पैसे भेजते हैं। तो जो आप नेफ्ट करते हैं, N E F T, national electronic fund transfer, R T G S, real time real time gross settlement, U P I वगैरह करते हैं, ठीक है, या चेक के थ्रू पैसा भेजते हैं, या और किसी भी तरीके से अगर आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें जो है आपकी REMITTANCE प्रोडक्ट में आती हैं फ्रेंड्स। ओके, तो इस लेक्चर में फ्रेंड्स हम देखेंगे कि REMITTANCE प्रोडक्ट क्या है, ठीक है, और साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि बैंकर्स चेक क्या होता है और डिमांड ड्राफ्ट क्या होते हैं। ये एक्चुअल में ट्रेडिशनल तरीका था जो है REMITTANCE करने का, बैंकर्स चेक और डिमांड ड्राफ्ट, तो उसके बारे में भी देखेंगे। तो पहले हम ये जानेंगे REMITTANCE प्रोडक्ट क्या है, कैसे कैसे डेवलपमेंट हुआ उसके बारे में हम जानेंगे। तो इंट्रोडक्शन में देखेंगे REMITTANCE are important and integral part of retail banking. तो जो REMITTANCE होता है फ्रेंड्स, वो जो है इंपॉर्टेंट और इंटीग्रल पार्ट है रिटेल बैंकिंग का, यानी रिटेल बैंकिंग में अगर रिटेल बैंकिंग है तो REMITTANCE का होना जरूरी है वहाँ पर। REMITTANCE product have evolved over a period of time from physical movement of remittance instrument to instant electronic transfer of remittance across country and globe. तो REMITTANCE जो प्रोडक्ट है वो धीरे धीरे समय के साथ में जो है over a period of time जो है ये इवॉल्व हुए हैं, डेवलप हुए हैं। पहले फिजिकल मूवमेंट होता था REMITTANCE प्रोडक्ट इंस्ट्रूमेंट का, जैसे चेक वगैरह जो है ट्रांसफ़र किए जाते थे एक जगह दूसरी जगह, बैंक ड्राफ्ट वगैरह ट्रांसफ़र किए जाते थे। अब जो है REMITTANCE करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक जो है ट्रांसफ़र का प्रोसेस यूज किया जाता है। इसमें नेफ्ट और आरटीजीएस करते हैं ताकि हम कंट्री के किसी भी कोने में जो है या दुनिया में किसी भी जगह पर पैसा अगर भेजना चाहे तो हम भेज सकते हैं। तो धीरे धीरे इवोल्यूशन हुआ है, कहने मतलब हम फिजिकल मूवमेंट से इलेक्ट्रॉनिक मूवमेंट की तरफ धीरे धीरे मूव किए हैं। अब चेक हो गया आपका, डिमांड ड्राफ्ट हो गया, बैंक ऑर्डर हो गया, टेलीग्राफिक ट्रांसफ़र हो गया, ये कुछ जो है some of the earliest remittance product थे which constituted the core remittance mechanism across bank. तो पहले जो बैंकों में REMITTANCE की जो मैकेनिज्म थी उसमें जो कोर प्रोडक्ट अगर कहा जाए तो पहले चेक होते थे, अभी भी चेक हैं, डिमांड ड्राफ्ट होते थे अभी भी हैं, बैंक ऑर्डर अभी भी किए जाते हैं, टेलीग्राफिक ट्रांसफ़र लगभग लगभग ख़त्म हो गया है। तो ये सारे प्रोडक्ट हैं जो पहले REMITTANCE के काम आते थे, यानी फंड को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करना होता तो हम इन चीज़ों का यूज करते थे और यही जो है मेन मतलब कोर जो है प्रोडक्ट थे एक तरीके से अगर कहा जाए बैंकिंग में, ठीक है। But the invasion of technology in banking has permeated into remittance space also. तो चूँकि टेक्नोलॉजी ने क्या किया है, बैंकिंग इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया है, तो REMITTANCE में भी जो है टेक्नोलॉजी का असर दिखाई देता है। Technology brought about a paradigm change in whole remittance space with newer, speedier and innovative remittance product in banking. तो क्या हुआ है कि टेक्नोलॉजी के आ जाने से मतलब पूरी तरह से पैराडाइम चेंजेज आए हैं, पूरी तरह से चेंजेस आ चुके हैं REMITTANCE स्पेस में। अब नया, न्यूअर, स्पीडियर काफ़ी तेज़ है और इनोवेटिव जो है REMITTANCE प्रोडक्ट ऑफर किए जा रहे हैं बैंकों के द्वारा। पहले का मतलब चेक से एक जगह से दूसरी पैसे जगह पैसे जाना है तो चेक जमा किया जाता है, क्लियरिंग की जाती है, तब उसके बाद पैसा उसके खाते में जाते हैं। लेकिन अब नया कॉन्सेप्ट है जो कि स्पीडियर है, बहुत तेज़ी से काम करता है, innovative remittance product banking industry में आए हुए हैं। अब उसके एग्जाम्पल हैं आपके दो हैं, नेफ्ट और आर टी जी एस। नेफ्ट का फुल फॉर्म है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र और आर टी जी एस का है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। तो retail electronic and card based payment have seen a quantum jump in past few years. तो जो रिटेल इलेक्ट्रॉनिक की पेमेंट्स हैं या कार्ड बेस्ड जो पेमेंट है, यानी पॉस की पेमेंट हो गई, एटीएम या card based, debit card based payment हो गई, उनमें बहुत ज़्यादा तेज़ी देखी गई है पिछले कुछ सालों में। और वो मेनली किसकी वजह से है, नेफ्ट और आर टी जी एस के इंट्रोडक्शन की वजह से ऐसा देखा गया है। अब आरबीआई ने बहुत सारी कोशिश की, पहले चेक वगैरह था तो फिजिकल चेक का मूवमेंट होता था, फिर धीरे से सी टी एस लाया गया, चेक ट्रंकेशन सिस्टम लेकर के आया। तो आरबीआई समय समय पर कोशिश यही करता रहा है कि नए नए इनोवेटिव आइडियाज़ के साथ में रेमिटेंस के काम को स्पीड अप किया जाए ताकि फंड जल्दी से जल्दी पहुंच पाए, ठीक है। तो इसीलिए RBI has taken many initiative towards introducing and upgrading safe and efficient mode of payment system in country to meet the requirement of public at large. तो जो पब्लिक थी उसकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए और सेफ और इफिशियंट पेमेंट का सिस्टम लाने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कई सारे जो है इनिशिएटिव लिए हुए हैं, ठीक है, ताकि ऐसे इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र का मीडियम बनाया जाए जिससे कि जो है जो कि सेफ भी हो, इफिशियंट भी हो और लोगों की रिक्वायरमेंट को फुलफिल भी कर सके। The dominant feature of large geography spread, मतलब अब यहाँ पर जब भी कोई इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट, मतलब कहने का जब भी आप कोई पेमेंट सिस्टम बनाएंगे तो हमेशा ध्यान रखिए कि हमारी जो जियो, हमारा जो देश है वो जियोग्राफिकली काफ़ी फैला हुआ है और ब्रांचों का बहुत सारा नेटवर्क है। इंडियन बैंकिंग सिस्टम में ब्रांचों के नेटवर्क की कमी नहीं हो सकता है, एक डेढ़ लाख ब्रांचेज हैं। तो इस बात को दिमाग में रख करके ही जो है मतलब प्रोडक्ट को डेवलप किया जाता है। और साथ ही साथ में ये भी ध्यान रखना होता है कि मतलब इतनी सारी ब्रांचेज हैं, vast network of branches Indian banking system में अवेलेबल हैं और हमारा देश भी काफ़ी दूर तक फैला हुआ है, जियोग्राफिकली फैला हुआ है। तो इसके लिए it's require logistics of collection and delivery of paper instrument, मतलब कहने का कि अगर चेक को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना है तो उसके लिए लॉजिस्टिक का जो सिस्टम होगा वो बहुत ज़्यादा मतलब कम्बरसम है, एक तरीके से बहुत ज़्यादा थकाऊ है। अगर एक जगह से दूसरी जगह चेक को लेकर के मूव करना हो, अब आप सोचिए कि अगर पर डे एक करोड़ चेक इधर से उधर मूव करने हो तो उनको केवल एक ट्रक में लाद करके इधर उधर ले जाना भी एक अपने आप में टीडियस टास्क ही है अपने आप में, ठीक है। तो ये बात जो है मतलब हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है कि हमारी जो जियोग्राफिकली हमारा जो देश है, हमारी जो कंट्री है वो जियोग्राफिकली काफ़ी फैली हुई है और ब्रांचों का नेटवर्क भी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से it requires, इसमें ज़रूरत पड़ती है लॉजिस्टिक ऑफ कलेक्शन, मतलब कलेक्शन करना होता है और डिलीवरी करनी होती है पेपर इंस्ट्रूमेंट की, चाहे चेकबुक हो गई चाहे बैंक ड्राफ्ट हो गया, इन सबको एक जगह दूसरी जगह तक इकट्ठा करना और पहुँचाने का काम एक करना पड़ता है, काफ़ी मेहनत के साथ करना पड़ता है। तो these aspects of banking structure in country has always been kept in mind while developing the payment system. तो जब भी पेमेंट सिस्टम को डेवलप किया गया है तो ये बात दिमाग में रख करके हम लोग चलते हैं कि जो है हमारा जो देश है वो काफ़ी काफ़ी बड़े एरिया में फैला हुआ है। और साथ ही साथ ये भी बात हम दिमाग में रख करके चलते हैं कि ब्रांचों का नेटवर्क भी बहुत ज़्यादा है, तो कलेक्शन करना और डिलीवर करना पेपर, पेपर्स को ईजी नहीं होता है। Use of paper based instrument, मतलब जो पेपर बेस्ड इंस्ट्रूमेंट है, मतलब REMITTANCE के लिए जो पेपर बेस्ड इंस्ट्रूमेंट है, जैसे आपका चेक हो गए, बैंक ड्राफ्ट हो गए, आ for nearly sixty percent of volume of total non cash transaction in country. तो देश में जो ट्रांजैक्शन होती है फ्रेंड्स, उसका 60% जो है ट्रांजैक्शन किसके थ्रू होती है, पेपर बेस्ड इंस्ट्रूमेंट के थ्रू होती है, यानी 40% ही ट्रांजैक्शन इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से होती है। और अगर जो है इन वैल्यू टर्म अगर कुल कितने रुपए, तो 100 रुपए में से ये 11 रुपए का जो है कंट्रीब्यूशन इनका है। ध्यान दीजिए इस बात को, क्योंकि मतलब कहने का कि अगर 100 रुपए की पेमेंट होती है तो उसमें से जो है 60% पेमेंट जो है किसके थ्रू होती है, पेपर इंस्ट्रूमेंट के थ्रू होती है। और ये जो 60% पेपर इंस्ट्रूमेंट के थ्रू हो रही है, उस वो केवल 11% जो है वैल्यू रखता है, केवल 11% वैल्यू वाइज। देखिए यहाँ पर ये क्या है, 60% ऑफ वैल्यूम, वैल्यूम का मतलब हुआ कि मतलब जैसे मान लीजिए 100 रुपए की पेमेंट हो रही है तो उसमें से 60 रुपए जो है चेक के थ्रू पेमेंट हो रही है। लेकिन अगर आप ओवरऑल देखेंगे वैल्यू के टर्म में जो पूरी पेमेंट हो रही है तो उसमें से सिर्फ 11 रुपए की ही पेमेंट जो है पेपर के थ्रू हो रही है, यानी कि मतलब 60% पेपर लग जाता है और केवल 11% वैल्यू निकलती है। उसकी जगह पे 40% हम अदर मीडियम यूज करते हैं और 90% या 89% जो है पैसा भेज देते हैं, रिसीव कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद में this share has been steadily decreasing. अब ये जो मतलब कहने का जो 60% इन्होंने पेपर की बात की, मतलब पेपर बेस्ड इंस्ट्रूमेंट हम 60% यूज करते हैं, ये धीरे धीरे गिरावट की गिरावट आ रही है। क्यों आ रही है? There has been steadily decreasing, ये शेयर घटता जा रहा है with the period of time because electronic mode has gain popularity, है ना। इलेक्ट्रॉनिक मोड ने जो है पॉपुलरिटी गेन कर ली है due to concern, concerted effort of RBI to popularising the electronic payment products in reference to cash and cheque, ठीक है। तो कैश और चेक के प्रेफरेंस में जो है आरबीआई कहता है कि आप इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट को यूज करिए, इसके लिए जो है मेहनत करता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने काफ़ी सारे एफर्ट डाले हैं इसको पॉपुलराइज करने के लिए। इस इलेक्ट्रॉनिक मोड के गेन की वजह से, इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट के बढ़ावे की वजह से ये जो 60% हम पेपरों के जरिए जो है मतलब, अ, चेक और बैंक ड्राफ्ट के द्वारा पेमेंट करते थे, उस चीज़ में गिटा-, गिरावट आ रही है। जैसे जैसे समय बीत रहा है वैसे वैसे गिरावट आ रही है। अब जो initiative reserve bank of India ने उन्नीस मतलब 1980 और 1990 के दौरान लिए हुए हैं, focused on technology based solution for improvement of payment and settlement system infrastructure coupled with the introduction of new payment product by taking advantage of technological advancement in banks. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्या किया, 1980 और 90 के दौरान में टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम को लाने की कोशिश की, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की कोशिश की और नए नए पेमेंट के प्रोडक्ट को लेकर के मार्केट में आए। और यहाँ पर हम फ़ायदा किस चीज़ का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने उठाने की कोशिश की, हमने कैसे, तो हमने टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, जो टेक्नोलॉजी आई हुई है, इंटरनेट वगैरह आया है, उसको जो है यूज करने की यहाँ पर कोशिश की है, अ, ताकि नया पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम को डेवलप किया जा सके। The continued increase in the volume of cheques added pressure on existing setup and thus necessitated a cost effective alternative system. तो जो मतलब जो चेक थे वो बहुत ज़्यादा मात्रा में काटे जा रहे थे, उनका वॉल्यूम बढ़ता जा रहा था। एक करोड़ चेक थे, दो करोड़ चेक कटने लगे, तीन करोड़ चेक लोग कस्टमर काटने लगे, सारे कस्टमर मिला करके। तो जो चेक था उसकी वॉल्यूम बढ़ता चला गया, जिसकी वजह से ये क्या किया, जो एग्जिस्टिंग सेटअप था हमारा उस पर प्रेशर पड़ने लगा पेमेंट को लेकर के। पहले एक एक पर्सन जो है अगर सौ चेक दिन भर में क्लियर करता था तो अब वो हज़ार चेक करना पड़ रहा है उसको, तो इस वजह से प्रेशर बढ़ता चला गया। तो इसीलिए एक ऐसे कास्ट इफेक्टिव अल्टरनेटिव सिस्टम की ज़रूरत महसूस की गई कि हमें कोई ऐसा सिस्टम चाहिए जिसमें हम ये कागज़ों का मूवमेंट जो है बंद कर दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। The while the overall thrust is to reduce the use of paper for transaction given the fact, मतलब हमारी पूरी कोशिश यही है, पूरी कोशिश यही है कि हम पेपर जो है ट्रांजैक्शन, मतलब ट्रांजैक्शन के लिए पेपर का यूज बंद कर दें, चेक बुक, चेक का यूज करना या ड्राफ्ट का यूज करना हम बंद करते हैं, हमारी पूरी कोशिश यही है। लेकिन हमें ये बात भी ध्यान रखनी होगी कि ये जो है हम पूरी तरह से नहीं कर सकते, समय लगेगा। It take some time to completely move to electronic mode. लेकिन पूरी तरह से हम चेक को बंद नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि समय के साथ ही लोगों को धीरे धीरे उस तरफ ले जाया जा सकता है। अचानक से ही चेक को बंद कर दिया जाएगा तो दिक्कत होगी। तो इलेक्ट्रॉनिक मोड में लाने के लिए धीरे धीरे उसकी तरफ हम उसे बढ़ा रहे हैं। The intention is to reduce the movement of paper both for local and out station clearance of cheque. तो यहाँ पर जो हमारा टारगेट है, इंटेंशन है, वो यही है कि पेपर का मूवमेंट यानी चेक का मूवमेंट, लोकल पेमेंट हो या फिर आउट स्टेशन के चेक का क्लियरेंस हो, उन सब के लिए पेपर का मूवमेंट हम कम करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो ये इतनी मतलब हमने यहाँ पर ये समझने की कोशिश की कि कैसे कैसे मतलब क्या स्थिति है, चेक में क्या स्थिति है, बैंक ड्राफ्ट क्यों बर्डन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या इनिशिएटिव ले रहा है, तो इन सब बातों के बारे में हमने जाना। तो हमने ये जान लिया कि रिमिटेंस जो है इंपॉर्टेंट पार्ट है रिटेल बैंकिंग का। रिमिटेंस प्रोडक्ट जो है धीरे धीरे समय के साथ जो है डेवलप हो रहे हैं। यहाँ फिजिकल मूवमेंट जो है रिमिटेंस इंस्ट्रूमेंट की फिजिकल मूवमेंट यानी चेक का जो है एक जगह से दूसरी जगह जाना, उसकी जगह पर हम इंस्टेंट जो है इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र का यूज करने की कोशिश कर रहे हैं। चेक बुक हो गई या डिमांड ड्राफ्ट हो गए, बैंक ऑर्डर हो गए, टेलीग्राफिक ट्रांसफ़र हो गए, ये पहले जो है रेमिटेंस के प्रोडक्ट थे और ये यूज किए जाते थे बैंकों में। बैंकों में जैसे जैसे टेक्नोलॉजी ने जो बैंकिंग इंडस्ट्री को अपनी गिरफ्त में लिया, उसी तरीके से उसने रेमिटेंस स्पेस को भी अपनी गिरफ्त में ले लिया हुआ है, वहाँ पर चेंजेज लाए हुए हैं। तो टेक्नोलॉजी की वजह से काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन हो गया है हमारे रेमिटेंस स्पेस में, और अब हमारे पास में नए और इस तेज और जो है इनोवेटिव रेमिटेंस प्रोडक्ट अवेलेबल हैं, जो कि नेफ्ट और आरटीजीएस, यूपीआई वगैरह हैं। इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट में और कार्ड बेस्ड पेमेंट में बहुत ज़्यादा जंप देखी गई है पिछले कुछ सालों में, और इसकी वजह है मेनली नेफ्ट और आरटीजीएस का आ जाना, उसकी वजह से भी इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट में बहुत ज़्यादा जो है इंक्रीज देखा गया है। अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की पूरी कोशिश यही है कि एक ऐसा सेफ और एफिशिएंट जो है पेमेंट का सिस्टम देश में लाया जाए जो कि कस्टमर की नीड को फुलफिल कर सके या पब्लिक की नीड को फुलफिल कर सके। जब भी हम आ, कोई भी आ, ये बात हमेशा हमें ध्यान रखनी चाहिए कि हमारा जो देश है वो जियोग्राफिकली काफ़ी स्प्रेड है, फैला हुआ है और यहाँ पर ब्रांचों का नेटवर्क भी बहुत बड़ा है। इसलिए अगर जो है हम पेपर का कलेक्शन और जो है उसकी डिलीवरी भी करना चाहते हैं पेपर इंस्ट्रूमेंट की, तो वो भी एक टीडियस टास्क है, उसकी लॉजिस्टिक में अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ती है। और ये एस्पेक्ट जब भी बैंकिंग स्ट्रक्चर का जो हमारे देश में कंट्री, हमारी कंट्री में जब भी बैंकिंग स्ट्रक्चर जो है इस चीज़ को ध्यान रख करके जो है पेमेंट और पेमेंट सिस्टम या सेटलमेंट सिस्टम को डेवलप किया जाता है कि हमारे देश का जो स्प्रेड है वो बहुत ज़्यादा है और ब्रांचों का नेटवर्क भी बहुत वास्ट है, बहुत बड़ा है फ्रेंड्स। ओके, अब यहाँ पर देखिए पेपर बेस्ड इंस्ट्रूमेंट जो है नियरली साठ परसेंट जो है जो पेमेंट होती है उसका सिक्सटी परसेंट पेमेंट जो है पेपर बेस्ड जो है इंस्ट्रूमेंट के थ्रू होती है, चाहे वो चेकबुक हो चाहे वो आपका बैंक ड्राफ्ट हो। और अगर वैल्यू के टर्म में बात करें तो कुल पैसे का जो है ग्यारह परसेंट, कुल रुपए का ग्यारह परसेंट रुपये ही चेक के थ्रू या बैंक ड्राफ्ट या पेपर बेस्ड के थ्रू किए जाते हैं। अब यहाँ पर ये चीज़ देखी गई है कि <clears throat> समय के साथ में, समय के साथ में जो है मतलब घट, घटत आ रही है पेपर बेस्ड जो है इंस्ट्रूमेंट यूज करने में धीरे धीरे जो है घटत आ रही है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मोड जो है पेमेंट मतलब इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट जो है पॉपुलैरिटी गेन कर रहा है। आरबीआई के कंटिन्यूअस एफर्ट की वजह से इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट जो प्रोडक्ट हैं उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जा रही कैश और चेक की जगह पर। ये आरबीआई के कंटिन्यूअस एफर्ट की वजह से, बैंकों के एफर्ट की वजह से हो पाया है। अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने उन्नीस सौ अस्सी और नब्बे के दौरान टेक्नोलॉजी पर बेस्ड जो है पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम लाने की कोशिश की, अपने देश में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की कोशिश की, ताकि जो इन टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट का यूज करके नए जो है पेमेंट प्रोडक्ट मार्केट में लाए जा सकें। ठीक है, द कंटिन्यू कंटिन्यू इंक्रीज. अब जो चेक चेक के जो मतलब जो है वॉल्यूम था वो धीरे धीरे बढ़ ही रहा था, मतलब कहने का पहले कम कस्टमर जो है चेक काटते थे, धीरे धीरे और ज़्यादा कस्टमरों ने चेक जो है बनाना शुरू कर दिया। तो इसकी वजह से क्या हुआ, एग्जिस्टिंग सेटअप पर प्रेशर बना और ये चीज़ की महसूस किया गया कि जो है कास्ट इफेक्टिव अल्टरनेटिव सिस्टम लाने की ज़रूरत है, जहाँ पर अगर हम बिना चेक के भी काम चला सकें। अब हमारी पूरी कोशिश यही है कि हम पेपर मतलब जो है पेपर का यूज ना करें ट्रांजैक्शन के लिए, लेकिन हमें ये बात भी ध्यान रखनी होगी कि ये जो है समय के साथ ही हो पाएगा। हम it will take some time to completely move from electronic mode to, है ना, इलेक्ट्रॉनिक मोड में हमें मूव करने के लिए समय लगेगा। हम तुरंत ही जो है चेक से पेपर बेस्ड इंस्ट्रूमेंट को छोड़ करके सीधे इलेक्ट्रॉनिक मोड में नहीं जा सकते, नेटवर्क की प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ भी वजह हो सकती है। ठीक है, और साथ ही साथ हमारा इंटेंशन यहाँ पर क्या है कि पेपर जो है, पेपर का मूवमेंट हमें कम करना है, चेक का ड्राफ्ट का मूवमेंट हमें कम करना है, कम से कम करना है, चाहे वो लोकल हो चाहे आउट स्टेशन चेक हो, हमें इनका मूवमेंट कम करना है। ठीक है फ्रेंड, तो ये हो गया हमारा परिचय कि मतलब आपका रेमिटेंस प्रोडक्ट में क्या-क्या चीज़ें थी, क्या-क्या बातें थी। अब हम रेमिटेंस प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर। तो जो मोस्ट ट्रेडिशनल, जो दो ट्रेडिशनल फॉर्म है रेमिटेंस प्रोडक्ट के लिए पहले जो यूज किए जाते थे, एक तो फ्रेंड्स आपका बैंकर्स चेक है और दूसरा आपका डिमांड ड्राफ्ट है। ठीक है, तो पहले मतलब कहने का जो ट्रेडिशनल रेमिटेंस के लिए जो प्रोडक्ट यूज किए जाते थे, जो मोस्ट ट्रेडिशनल जो दो प्रोडक्ट हैं वो कौन-कौन से हैं फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि ट्रेडिशनली हमारे पास में दो रेमिटेंस के जो प्रोडक्ट थे कौन-कौन से थे, एक तो बैंकर्स चेक है और दूसरा जो है बैंक ड्राफ्ट है, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। तो बैंकर्स चेक क्या होता है, तो bankers cheques are issued to make local payment on behalf of customer. तो अगर कोई कस्टमर कहता है कि हमें किसी को पेमेंट करनी है तो उसे बैंकर्स चेक इशू कर दिया जाता है, यानी ये बैंक की तरफ से ये चेक इशू किया जाता है, इसीलिए इसे बैंकर्स चेक कहते हैं। एक बात और होती है, चूँकि बैंक इसे इशू करता है तो इसके जो है मतलब बाउंस होने के चांसेस नहीं होते हैं, क्योंकि बैंक खुद अपने अकाउंट से कहीं ना कहीं से पैसे अरेंज करके तब इसे इशू करता है। ये कस्टमर के द्वारा इशू नहीं किया जाता है, कस्टमर के अकाउंट से नहीं इशू किया जाता है, ये बैंकर्स चेक है, बैंक द्वारा इशू किया जाता है। अब ये इसका यूज करके बैंक अपने लोकल के जो जितनी भी पेमेंट्स हैं उनको भी कर सकता है। All local payments by branches, अगर ब्रांच को कोई लोकल पेमेंट करनी है, उन्होंने स्टेशनरी परचेज की, फर्नीचर परचेज किया, टेलीफोन का बिल है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल है, जनरेटर का बिल है, या जो भी बिल वगैरह हैं उनको पेमेंट करने के लिए बैंक क्या करेगा, बैंकर्स चेक काट करके दे देता है, है ना। जो भी परचेजिंग हुई है उसके लिए बैंकर्स चेक काट करके अपने वेंडर को दे देगा और उसको पेमेंट हो जाती है। यहाँ तक कि repayment of the balance in account of, अब कोई कस्टमर अगर एक्सपायर कर जाता है और उसके खाते में जो बैलेंस है उसकी पेमेंट करनी है तो उसको भी बैंकर्स चेक काट करके उसके नॉमिनी को दे दिया जाता है। And payment to other local banks, अगर किसी दूसरे लोकल बैंक को, अगर नियर बाई कोई बैंक है उसको भी पेमेंट करनी है तो उसको भी बैंकर्स चेक काट करके दिया जा सकता है, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए रेमिटेंस करना था, यानी कि पैसे को एक जगह दूसरी जगह भेजने के लिए हम क्या यूज करते थे, बैंकर्स चेक यूज किया था ट्रेडिशनली। सबसे ज़्यादा बैंकर्स चेक क्या होता है फ्रेंड, जब कस्टमर के बिहाफ पर कोई पेमेंट करनी होती है लोकल में तो बैंकर्स चेक इशू किया जाता है। यहाँ तक कि अगर ब्रांचों को लोकल में जितनी भी पेमेंट करनी है वो भी अब बैंकर्स चेक से किया करती थी। Bankers cheque on account of, अगर स्टेशनरी परचेज की है आपने ए फोर साइज पेपर वगैरह परचेज किए हैं या कोई भी स्टेशनरी परचेज की है, पेन वगैरह परचेज किया है, फर्नीचर खरीदा है, कुर्सी, मेज, पंखा, कूलर वगैरह अपनी ब्रांच के लिए आपने परचेज किया है, उसके बाद में टेलीफोन का बिल आपने पे करना है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल के पे करना है, ये सारे काम जो है अगर आपको करने हैं तो आप बैंकर्स चेक को काट करके दे देंगे और पेमेंट हो जाती है। या रीपेमेंट, किसी कस्टमर की डेथ हो जाती है उसके खाते में जो भी बैलेंस है उसको उसके नॉमिनी में देने के लिए, उसकी रीपेमेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, बैंकर्स चेक काट करके दे देते हैं। या लोकल में कोई बैंक है उसको पेमेंट करनी है तो उसको भी जो है हम बैंकर्स चेक काट करके दे देंगे तो उसकी पेमेंट हो जाती है। दूसरा जो प्रोडक्ट है फ्रेंड्स यहाँ पर डिमांड ड्राफ्ट होता है। दूसरा ये भी रेमिटेंस का एक प्रोडक्ट है पुराने ट्रेडिशनल तरीके का। तो a bank draft is a negotiable instrument, ध्यान रखेंगे कि बैंक ड्राफ्ट एक निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है। Drawn by one branch of a bank upon another instructing the latter to pay certain sum of money only only or to the order of a certain person. तो डिमांड ड्राफ्ट क्या होता है फ्रेंड, देखिए जैसे डिमांड ड्राफ्ट में मान लीजिए ए ब्रांच है और यहाँ पर बी ब्रांच हो गई, यहाँ पर इसने दो हज़ार रुपये लिख करके ए ब्रांच ने इशू कर दिया। तो ये ए ब्रांच के अगर ये ड्राफ्ट क्या कहता है कि बी ब्रांच के लिए एक आदेश है कि ये अगर कोई कस्टमर आपके पास में ये दो हज़ार रुपये का ये डिमांड ड्राफ्ट लेकर के आता है तो बी ब्रांच को उस उस पर्सन को दो हज़ार रुपये की पेमेंट करनी होगी। अब ज़रूरी नहीं है, कई बार केसेस होंगे कि जो कस्टमर जो उसका होल्डर है उसी को पेमेंट होनी है, या कई बार ऐसा होगा कि जो डिमांड ड्राफ्ट में किसी सर्टन पर्सन का नाम लिखा हुआ है तो उस पर्सन को पेमेंट की जाती है। तो डिमांड ड्राफ्ट क्या होता है फ्रेंड्स, एक डिमांड ड्राफ्ट निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है, बैंक की एक ब्रांच द्वारा इशू मतलब इसे इशू किया जाता है दूसरी ब्रांच को ये इंस्ट्रक्शन देते हुए कि भाई कुछ सर्टेन अमाउंट ऑफ मनी आपको पे करना है किसी एक पर्सन को या जिस सर्टेन पर्सन को उसमें कहा गया हो उसको पे करने के लिए कहा जाता है इसमें, ठीक है। A bank draft is a bill of exchange, ये बिल ऑफ एक्सचेंज होता है, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है, but not a cheque as such. लेकिन ध्यान रखेंगे जो बैंक ड्राफ्ट होता है वो बिल ऑफ एक्सचेंज होता है, लेकिन चेक जैसा नहीं होता है। For purpose of various protection available to paying and collecting bank under negotiable instrument अठारह सौ इक्यासी, it is however treated as cheque. ध्यान रखेंगे कि जो पेइंग बैंकर्स को या कलेक्टिंग बैंक्स को जो आपका जो प्रोटेक्शन अवेलेबल होती है उस पर्पज के लिए चेक में और जो है बैंक ड्राफ्ट में कोई डिफरेंस नहीं किया जाता, इसको चेक की तरह ही माना जाता है। जित जो चेक के केस में जो पेइंग बैंक को या कलेक्टिंग बैंक को प्रोटेक्शन अवेलेबल होती है निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट अठारह सौ इक्यासी के तहत, वही अवेलेबल रहती है बैंक ड्राफ्ट के केस में भी। अब bank can not make its demand draft payable to bearer. अब ध्यान रखेंगे कि बैंक जो है डिमांड ड्राफ्ट जो है किसी को बियरर को नहीं पेबल कर सकता है। बियरर का मतलब जो उसका होल्डर हो उसको पे करने के लिए नहीं बनाया जा सकता है। तो किसी बियरर को आप पे करने के लिए नहीं कर बना सकते हैं, क्योंकि ये वायोलेशन होता है section thirty one of R B I act उन्नीस सौ चौंतीस, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस का सेक्शन इकतीस वायोलेट हो जाता है अगर आप जो है बैंक ड्राफ्ट बियरर को इशू कर देते हैं। चेक हम बियरर को इशू कर सकते हैं। बियरर का मतलब होता है जिसपे कुछ ना लिखा हो, किसी का नाम ना लिखा हो, जिस जो भी आदमी उस, उस चेक का होल्डर होगा, जिसके पास भी वो चेक उस समय होगा, वही उसकी पेमेंट ले सकता है। लेकिन डिमांड ड्राफ्ट के केस में ये बात ध्यान रखने वाली होती है कि इसको बियरर को पेबल नहीं कर सकते, कि चेक जो डिमांड ड्राफ्ट जिसके पास हो वही उसकी पेमेंट ले ले, ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता, क्योंकि सेक्शन थर्टी वन जो है वायोलेट हो जाता है आरबीआई का जो एक्ट है उसके सेक्शन थर्टी वन को वायोलेशन हो जाएगी। तो ध्यान रखेंगे डिमांड ड्राफ्ट जो है आपका, जो डिमांड ड्राफ्ट होता है, बैंक ड्राफ्ट होता है, वो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है फ्रेंड्स, पहली बात तो, ठीक है, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है, ये बिल ऑफ एक्सचेंज होता है। लेकिन चेक जो है आपका निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज होता है, ठीक है। उसके बाद में ये जो है जो प्रोटेक्शन अगर बात की जाए, चेक जो होता है उसमें हमेशा याद रखेंगे कि चाहे डिमांड ड्राफ्ट हो और चाहे चेक हो, जो भी प्रोटेक्शन अवेलेबल है चेक के केस में पेइंग बैंकर को और कलेक्टिंग बैंकर को, वो जो है वही सेम जो है प्रोटेक्शन अवेलेबल होती है किस केस में, डिमांड ड्राफ्ट के केस में। तो ये दोनों केसेस में मतलब कहने के चेक की तरह ही डिमांड ड्राफ्ट को ट्रीट कर लिया जाता है जब प्रोटेक्शन की बात आती है, अदरवाइज इसे अलग-अलग माना जाता है। बैंक ड्राफ्ट जो है पेबल टू बियरर नहीं बनाया जा सकता है क्योंकि ये सेक्शन 31 आरबीआई एक्ट 1934 का वायोलेशन होता है। तो हमने देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने समझ लिया REMITTANCE के दो प्रोडक्ट हमने समझे। यहाँ पर REMITTANCE के दो प्रोडक्ट कौन-कौन से समझे फ्रेंड्स हमने, एक तो बैंकर्स चेक के बारे में हमने समझा और उसके बाद में बैंकर्स चेक के बाद हमने डिमांड ड्राफ्ट के बारे में भी समझा। उसके बाद में यहाँ पर फ्रेंड्स मैं डिमांड ड्राफ्ट और चेक के बहुत ज़्यादा डिफ्रेंसिएशन की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अपने सिलेबस के प्रीव्यू में नहीं आ रहा है। अदरवाइज डिमांड ड्राफ्ट और चेक का एक बाकायदा डिफ्रेंसिएशन होना चाहिए जिसमें ये बात क्लियर होनी चाहिए कि किसे क्या माना जाता है किसे क्या नहीं माना जाता है। लेकिन वो जीआईबी के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा बेनिफिशियल है या फिर जो है आपके BANK PROMOTION EXAM में भी पूछा जा सकता है। पर यहाँ CAIIB के प्रॉस्पेक्टिव में जब हम यहाँ RETAIL BANKING पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर उतना कंसर्न है नहीं, इसलिए मैंने इसको ज़्यादा जोर नहीं दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम की बात करेंगे फिर देखिए अब धीरे धीरे करके आ, मतलब ट्रेडिशनल मेथड को छोड़ करके हम इलेक्ट्रॉनिक की तरफ बढ़े तो with computerization in Indian bank rapidly picking up in first decade of this century. तो मतलब कहने का है कि दो बीसवीं सदी में शुरुआत में ही समझ लीजिए है ना जो है कंप्यूटराइजेशन हुआ हमारा 2019-20 अपना आ गया है, अब देखिए 2021 चल रहा है। तो जब 2000 2001 वगैरह आया तो उस समय जो है मतलब कंप्यूटराइजेशन बैंकों में काफ़ी तेज़ी के साथ में हुआ है। 1980-90 के आसपास स्टार्ट हो गया था, धीरे-धीरे बहुत तेज़ी से हुआ। तो RBI set in motion necessary regulation and payment system for electronic fund transfer. तो इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र को इनिशिएट करने के लिए जो नेसेसरी रेगुलेशन और गाइडलाइन लानी थी वो भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लाई हुई है। There are two sets of access criteria for the bank. तो दो सेट हैं एक्सेस क्राइटेरिया के लिए, मतलब दो तरीके की पेमेंट का सिस्टम बनाया गया, एक तो सेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम बनाया गया और एक डिसेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम बनाया गया। तो सीपीसी कहेंगे सेंट्रलाइज्ड पेमेंट सिस्टम को और डिसेंट्रलाइज्ड पेमेंट सिस्टम को डीपी है ना एस कहेंगे। ये सीपीएससी होगा फ्रेंड्स आपका ना। तो सेंट्रलाइज्ड पेमेंट सिस्टम सीपीएस होगा। तो देखिए इसमें सेंट्रलाइज्ड पेमेंट सिस्टम का मतलब हुआ जहाँ पर सारी पेमेंट एक जगह जाती हैं और उसके बाद में उनको जो है अलग-अलग जगहों पर बांटा जाता है, सेंट्रलाइज्ड किया गया है, मतलब हर चीज़ एक जगह ज़रूर पहुंचेगी। जैसे नेफ्ट आरटीजीएस होती है फ्रेंड, तो सारा फंड पहले reserve bank of India Mumbai पहुंचता है और फिर मुंबई से निकल करके सभी बैंकों में कस्टमरों के खाते में जाता है। तो ऐसे पेमेंट जो है सेंट्रलाइज्ड होते हैं। और डिसेंट्रलाइज्ड का मतलब ये हुआ कि एक जगह नहीं जाने की जरूरत है, इस बैंक ने दूसरे बैंक को भेज दिया, दूसरे बैंक ने तीसरे बैंक को भेज दिया, आपस में वो शेयर कर रहे हैं, किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन पर सेंट्रली नहीं जाने की जरूरत होती है। तो सेंट्रलाइज्ड पेमेंट सिस्टम जो होता है आपका सीपीएस होता है फ्रेंड्स, उसमें आरटीजीएस आ जाता है, real time gross settlement, NEFT आ जाता है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, और एनईसीएस आता है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विसेज आता है। इसके लिए जो लाइसेंस्ड बैंक हैं वो मतलब सभी बैंकों को ये अलाउ नहीं होता है, वैसे तो लाइसेंस सभी को मिल जाता है, लेकिन जो लाइसेंस बैंक हैं वही आरटीजीएस, नेफ्ट और एनईसीएस को यूज कर सकते हैं। तो जो यहाँ बात ध्यान रखने वाली एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि सेंट्रलाइज्ड पेमेंट सिस्टम में क्या-क्या आता है, आरटीजीएस, नेफ्ट और एनईसीएस, ये बात आपको ध्यान रखनी है। डिसेंट्रलाइज्ड पेमेंट सिस्टम में क्या-क्या आता है फ्रेंड्स, अगर आपसे पूछा जाए तो इसमें clearing house at MICR centre, जिसमें कि आपका सीटीएस भी आता है, चेक ट्रंकेशन सिस्टम सेंटर जो होते हैं वो भी इसी में आ जाते हैं, electronic clearing service ECS open to all eligible licence bank के लिए एलिजिबल होता है। तो डिसेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम के तहत आपका सीटीएस आता है फ्रेंड्स, चेक ट्रंकेशन सिस्टम आता है, clearing house at MICR centres आता है और ईसीएस आता है, इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस इसी में आ जाती है। एनईसीएस है ना, N national electronic clearing service जो है वो आपका सेंट्रलाइज वाले में आती है, ध्यान रखिएगा। एनईसीएस जो है आपका सेंट्रलाइज वाले में आती है और एन हटा दीजिए, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस को हटा दीजिए नेशनल को, तो ये जो है आपका डिसेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम में आता है। तो जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है कि डिसेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम में आपका आता है clearing house at MIR centre आता है, एमआईसीआर सेंटर होता है, magnetic ink character recognition centre होते हैं। तो clearing house at MICR centre, उसके बाद में cheque truncation system CTS भी आपका इसी के तहत आ जाता है और electronic clearing service ECS भी इसी में आ जाता है। अब उसके बाद में हम फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये इसी के साथ में तो कहने का मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम में इंट्रोडक्शन में हमने देखा कि कंप्यूटराइजेशन आया और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो नेसेसरी गाइडलाइंस रेगुलेशंस लाने थे उसको ले करके आया और इन्होंने जो है दो सेट तैयार किए, एक तो सेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम बनाया सीपीएस और दूसरा डिसेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम डीपीएस बनाया, ठीक है। तो सेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम में तीन चीज़ें आई, आरटीजीएस और नेफ्ट और NECS, national electronic clearing services. तो ये सारे सेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम में आ गए, जहाँ पर सारा कुछ एक जगह सेंट्रलाइज होकर के प्रोसेस होता है। और दूसरा आया आपका फ्रेंड्स जो है डिसेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम डीपीएस जिसे कहते हैं, जिसमें clearing house at MICR centres, clearing house आ गए आपके, चेक ट्रंकेशन सिस्टम सेंटर्स आ गए आपके और इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस आ गई डिसेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम के तहत। अब पेमेंट और सेटलमेंट एक्ट 2007 लेकर आया गया, पार्लियामेंट द्वारा इसे पास किया गया ताकि जो है पेमेंट और सेटलमेंट को जो है का इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे देश में मजबूत किया जा सके। तो पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007, जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक्ट आया है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट आया है, वैसे ही पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007 में लेकर के government of India I. The enactment of Payment and settlement act 2007 to provide the regulation and supervision for the payment system in India. मतलब इसका जो उद्देश्य है वो ये है कि रेगुलेशन प्रोवाइड करना और सुपरविजन प्रोवाइड करना किसको, जो इंडिया में पेमेंट सिस्टम है उसको। And to designate the Reserve Bank of India as the authority for that purpose further strengthen the payment system. और साथ ही साथ इस एक्ट ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को ही जो है सुप्रीम अथॉरिटी बना दी, यहाँ पर अथॉरिटी बना दी कि यही जो है ये देखेगी क्या रेगुलेशन का काम और सुपरविजन का काम, पेमेंट सिस्टम का भी यही देखेगी। कौन? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। और इसने जो है फर्दर पेमेंट सिस्टम को मजबूती दी। किसने? जो हमारा ये एक्ट लेकर के आई government of India payment and settlement act 2007। अब इसके लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्या किया कि पेमेंट और सेटलमेंट के काम को अलग से देखने के लिए, कायदे से देखने के लिए एनपीसीआई का वो किया, सेटअप किया, National Payment Corporation of India, National Payment Corporation of India NPCI बनाया। एन अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन, मतलब ये मेन ऑर्गेनाइजेशन हो गई, एक अम्ब्रेला की तरह इसने काम किया, बाकी इसके अंडर में सारी चीज़ें आ गई। तो ये एनपीसीआई सेटअप किया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, National Payment Corporation of India and umbrella organisation for operating retail payments and settlement system in India. ठीक है, तो एनपीसीआई किस लिए लेकर आया गया? ऑपरेटिंग रिटेल पेमेंट्स इसको देखना था और settlement system in India is an initiative of Reserve Bank of India and IBA। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और इंडियन बैंक एसोसिएशन आईबीए, इन दोनों की मिली जुली पहल थी अंडर द प्रोविजन ऑफ, है ना। और ये किसके तहत लेकर आए? वही जो पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007 था उसी के तहत लेकर आए, for creating a robust payment and settlement infrastructure in India. India में मतलब जो है पेमेंट और सेटलमेंट का जो रोबस्ट मतलब मजबूत जो है सिस्टम बनाने के लिए ये लेकर के आए थे फ्रेंड्स। ओके, तो देखिए मतलब हुआ क्या कि मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, पेमेंट और सेटलमेंट एक्ट 2007 पास किया। उसके तहत उसने क्या किया, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को अथॉरिटी दी कि आप ही को जो है मतलब रेगुलेशन करना है और सुपरविजन करना है पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम का इंडिया में। ठीक है, ध्यान रखेंगे कि कब आया था पेमेंट और सेटलमेंट एक्ट, कब आया था फ्रेंड, तो 2007 में आया था। अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्या किया कि जो उसके पास ऑलरेडी बहुत सारे काम है, तो उसने क्या किया कि National Payment Corporation of India NPCI को लेकर के आया कि एक ऑर्गेनाइजेशन ऐसी बना दी जाए जिसका काम केवल जो है पेमेंट और सेटलमेंट को ही, रिटेल पेमेंट्स को ही देखना हो हमारे देश में। तो ये ज्वाइंट पहल थी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और इंडियन बैंक एसोसिएशन आईबीए, इन दोनों ने मिल करके जो है एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसे नेशनल एनपीसीआई कहते हैं, National Payment Corporation of India कहा जाता है। ठीक है, और ये किसके तहत इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया, बनाया गया? एनपीसीआई सीआई को पावर देता है पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007, यानी पेमेंट और सेटलमेंट एक्ट 2007 के तहत ही एनपीसीआई को स्टेब्लिश किया गया है। और इसका टारगेट क्या है, ताकि एक रोबस्ट पेमेंट और सेटलमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे देश में तैयार किया जाए। और उसी का असर है फ्रेंड्स, हम आप हम और आप देख ही रहे हैं कि नेफ्ट और आरटीजीएस।
और उसके बाद में यूपीआई वगैरह का कॉन्सेप्ट जो लेकर आया है वो N P I C N P C I का ही एक इनिशिएटिव है आपका। जो भीम ऐप है, भारत इंटरफेस फॉर मनी, वो national payment corporation of India का ही एक इनिशिएटिव है। और हम लोग देख ही रहे हैं कि अभी अभी के समय में मतलब जो है यूपीआई कितना ज़्यादा मतलब तेज़ी से ग्रो कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी के साथ में ये लेक्चर यहाँ पर ख़त्म होता है। अगले लेक्चर में फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे नेफ्ट के बारे में, काफ़ी डिटेल में चर्चा करेंगे। फिर आरटीजीएस के बारे में भी हमें देखना है, उसमें भी डिटेल, डिटेल में चर्चा होगी, इसमें हम काफ़ी डिटेल में चर्चा करेंगे। ठीक है, thank you so much.